Good evening everyone, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका ssc adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं स्वाति तंवर एक बार फिर से आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत कुछ अच्छा, बहुत कुछ ऐसा जो कि आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। स्वागत है आप सभी का हमारे, हम सब के, आपके और हम सभी के गाइस फेवरेट चैनल पर, जो कि एक बहुत ही शानदार चैनल है और आगे आगे हमें इसको बढ़ा देना है। फटाक चलते हैं हम लोग आगे और जल्द से देखते हैं कि आज हमें क्या करना है। <clears throat> Very well done guys, thank you so much, thank you, thank you and thank you. फटाक से चलते हैं हम लोग अपने सेशन की तरफ। आपको पता है english जब से आप पढ़ने लगे हैं ssc adda से, तो आपको कहीं ना कहीं ऐसी वाली फीलिंग आती है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि आपको ऐसी वाली फीलिंग ही आती है ना। english की क्लास का अब हम कर रहे होते हैं बहुत ही जोरों शोरों से वेट। कितने बच्चों को ऐसा लगता है कि मैम पहले हमें english ऐसी लगा करती थी कि मैम पता नहीं क्यों आई है ये जीवन में हमारे, और अब ऐसा लगता है कि तुम आए तो बाहर आई, है कि नहीं? जल्द से बताएगा कि पहले ऐसा लगता था कि मैम क्यों आई है ये जीवन में हमारे, और अब हमें ऐसा लगता है कि तुम आई तो बाहर आई, वैसे वाली फीलिंग आ जाती है। ओहो, thank you so much, thank you, thank you and thank you, है ना। तो अगर आपको ऐसा लगता है तुम आए तो बाहर आए, तो यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, शुक्रिया गाइस, शुक्रिया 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 शुक्रिया। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <clears throat> पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने, हाँ स्पेशल क्लासेस में आपको करा देंगे हम लोग, टेंशन मत लीजिएगा। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, और ये घूमता हुआ बंदी नहीं हो रहा, क्या करें भाई, ये तो घूमता हुआ बंदी नहीं हो रहा, बोल रहा है मैं तो घूमूंगा, क्या बोल रहा है, मैं तो घूमूंगा, मेरा कोई मतलब नहीं, और पहले वाले पे ये चलता नहीं है, फ्रीज हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखो जब हम बोलते हैं, <clears throat> अब यहाँ बोल रहा है कि मेरी जो आ, क्या कहते हैं, जो मेरी पाम है, जो मेरी हथेली है, उस पर खुजली हो रही है। जैसे कि क्या होता है, कभी-कभी हम बोलते हैं जब भी कभी आपकी हथेली पे खुजली होती है, या तो कोई आपको थप्पड़ मारने वाला होता है, या फिर एक सेकेंड नंबर है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इचिंग पाम का क्या मतलब हो जाता है? इचिंग पाम के बारे में पूछ रहा है भाई। जब भी कभी इचिंग का मतलब होता है खुजली और पाम का मतलब होता है हथेली। एक पाम ट्री भी होता है, पाम ट्री के जैसा कोकोनट ट्री है ना, सेम सेम होता है ना। तो यहाँ पर आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, इचिंग पाम। इचिंग का मतलब होता है खुजली होना, पाम का मतलब होता है हथेली। जब हमारे हथेली पे खुजली होती है तो क्या होता है, पाम मतलब हथेली जिसमें बहुत सारी लाइंस, जिसमें बोलते हैं ये हमारे जीने की लाइन है, ये हमारे मरने की लाइन है, ये वाली हमारी शादी की लाइन है, ये हमारी पैसों की लाइन है। बहुत सारी लाइंस, किसी की हथेली में जो बहुत सारी लाइंस होती है वो होगा। कोई ऐसा पर्सन जो पाम ट्री के नीचे बैठा हुआ होगा, क्रेविंग फॉर ब्राइब, जैसे हम बोलते हैं ना कि आज मुझे गोलगप्पे खाने की बहुत क्रेविंग हो रही है, मतलब कहीं ना कहीं मुझे ललक हो रही है कि मुझे खानी है, है ना, क्या मुझे खाने हैं गोलगप्पे या फिर बर्गर या फिर पेस्ट्री। आज तो आते ही मुंह में पानी आ गया होगा तुम्हारे, क्या आ गया होगा, आते ही मुंह में पानी आ गया होगा। Craving from bribe, for bribe, bribe का मतलब होता है रिश्वत। क्या हो जाता है गाइस, रिश्वत होता है इसका मतलब।
और वो पर्सन जो कि बोलता है नहीं ब्राइब नहीं चाहिए। And the only right option is guys what, C option. Very well done guys. Itching palm का मतलब हम बोलते हैं ना कि आज मेरी हथेली में खुजली हो रही है, कोई जरूर पैसे देगा। क्या करेगा, कोई जरूर पैसे देगा। ये तो एकदम नॉर्मल लैंग्वेज की बात है। जब भी हमारे हाथ में या फिर हमारे हथेली में खुजली होती है तो हम हमेशा यही बोलते हैं कि आज हमें कोई पैसा देने वाला है। और देख रहे हो यहाँ पर लड़की के हाथ में खुजली हो रही थी और उसको मिल गया क्या, पैसा। तो याद रखना ब्राइब का मतलब होता है रिश्वत, कि जब आपकी हथेली में खुजली लगे लेकिन, अ, रिश्वत लेने के लिए कुछ बनना भी पड़ता है। ऐसे ही कोई आपको रिश्वत नहीं दे देता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर अच्छे से किसी पोजीशन पे पहुंच गए हो, है ना, तो सबकी हेल्प करना सीखो। रिश्वत लेके काम करोगे तो कभी भी वो वाली सक्सेस नहीं मिल पाएगी जो आपके लिए बनी होगी, ठीक है। अ, रिश्वत एक गलत चीज है, लोगों को काम करना है, लोगों को हेल्प करना है, लोगों को सपोर्ट करना है। फर्स्ट ऑप्शन जो रहेगा आपका गलत हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन गलत हो जाएगा, third option is the right option, fourth number भी आपका गलत हो जाएगा। Pink elephant, pink elephant, ma'am हमने पिंक कलर तो देखा है लेकिन पिंक एलिफेंट तो देखा नहीं। पिंक हाथी है ना, पिंक हाथी क्या होता है, ट्रंक क्या होती है, सूंड। क्या होती है, सूंड होती है ना। ट्रंक क्या होती है, सूंड। जल्द से बताएगा, ट्रंक सूंड होती है। हाथी के दांत, है ना, बोलते हैं ना दिखाने की और खाने की ओर, जैसे दिखते हैं वैसे नहीं होते, मतलब वो बहुत महंगे बिकते हैं, बहुत ज्यादा कॉस्टली होते हैं, जो भी कोई लेता है उनको वो बहुत पैसे देता है। तो यहाँ पर पिंक एलिफेंट लिखा है, एक ऐसा हाथी जिसकी पिंक सूंड हो, ठीक है, विद क्लैरिटी, जिसको साफ साफ दिखाई दे रहा हो। हैलुसिनेशन, इसका मतलब क्या होता है कि जब तुमने इतनी कुछ कर लिया हो, ऐसे ही समझ जाना, इतना कुछ कर लिया हो कि तुम्हें वो भी सारी चीज दिखे जो वहां पर है नहीं, है ना, तुम्हें वो भी सारी चीज दिखे जो वहां पर है नहीं। हैलुसिनेशन का मतलब हो जाता है जब आपको चीजों का भ्रम हो जाता है। जैसे कि सपोज करो मैं यहाँ पर खड़ी हूँ, है ना, और तुम वहां पर बैठे हो लेकिन तुमने कुछ किया हुआ है, तो तुम्हें क्या लगेगा, चार चार स्वाति मैम दिखेंगी। क्या दिखेंगी, चार चार स्वाति मैम दिखेगी। तो इसको बोलते हैं हम हैलुसिनेशन, भ्रम जो हो जाता है। और एक ऐसा पर्सन जो कैसा हो, रिच, यहाँ पर जिसके पास हाथी का दांत होता है वो रिच होता है, अदरवाइज रिच होने का तो कोई मतलब है नहीं। तो पिंक एलिफेंट देखना अभी आने वाला है आपके सामने, पिंक एलिफेंट बोल रहा है see this hug it's for you. क्या कि ये जो हग है वो तुम लोगों के लिए है। हैलुसिनेशन का मतलब हो जाता है कि जब कोई भी चीज हमें फील हो रही हो और वो वैसी ना हो, क्योंकि हमने वहां पर क्या, हमारा दिमाग अभी काम नहीं कर रहा है, हम बहुत ही प्रॉब्लम में हैं। जब तुम बोलो कि हाँ मैम, मैम तो एक ही थी, अभी चार चार कैसे आ गई, तो इसका मतलब है कि तुमने कहीं ना कुछ कुछ जुगाड़ कर रखा है। क्या कर रखा है, हाँ तुमने कुछ ना कुछ जुगाड़ कर रखा है, तो हैलुसिनेशन हो जाता है। देखो कुछ ऐसा है ना, जब तुम्हें हर जगह ऐसा लगता है कि सब गोल गोल घूम रहा है, क्या हो रहा है गाइस, जब ऐसा लगता है कि सब कुछ गोल गोल घूम रहा है, मेरी पेड क्लास की टाइमिंग है सुबह सात बजे से लेकर आठ बजे तक, morning seven to eight A M guys. फटाक से खटाक से सेशन को लाइक एंड शेयर करना है। हैलुसिनेशन का मतलब होता है जब तुम्हारा दिमाग काम ना कर रहा हो, तुम्हें लग रहा हो कि सब गोल गोल घूम रहा है, तो ये काम तभी होता है जब हम ये कुछ कर लेते हैं और फिर हमें एक बंदा नहीं वही बंदे चार चार दिखाई देते हैं, तो वो आपका हैलुसिनेशन हो जाता है। Illusion is also right. Next number देखेंगे जल्दी से आप लोगों के सामने। Select the most appropriate synonym. आप सिनोनिम तो है नहीं तो आएगा, सिनोनिम है नहीं आएगा, जैसे ही टाइमर बंद हो जाएगा वैसे ही सिनोनिम आ जाएगा, टेंशन मत लेना। फटाक से आगे बढ़ो एंड खटाक से जल्दी से। राधे राधे, लाइक बिल्कुल नहीं रहने चाहिए आधे आधे। और ऑप्शन पहले आ गया, अब देखो फ्रंट, हिंड, नियर, ये देखो मजा आ रहा है, है ना मैम, बहुत मजा आ रहा है। आंसर आ गया रियर। अब यहां पर इसका मुझे मतलब बताना, कैसे याद करोगे वो जल्दी से बताएगा। इसका मतलब बताओ क्या होगा। इसका मतलब हिंड का हिंड होता है, हिंड एक होता है हाइड करना, किस चीज को छुपा लेना, ध्यान देना मेरी बात पे। देखो एक होता है हाइड करना, है ना, मतलब छुपाना, है ना। एक होता है कि हम हिंद जवान हैं, हम हिंद फौजी हैं, मतलब हिंदुस्तान से कनेक्टेड है। कैसा होता है हिंद मतलब हिंदुस्तानी, हिंदुस्तानी, ठीक है। एक क्या होता है, हिंद को हिंदी से कनेक्ट करते हैं। आपको पता है english का ट्रेंड है, है कि नहीं है, english ट्रेंडिंग लैंग्वेज है। तो हमने क्या किया है, हमारी मातृभाषा हिंदी है, बट स्टिल हम लोग क्या सोचते हैं, हिंदी ना भी आए तो चलेगा, क्या आनी चाहिए english, क्योंकि यही सबसे ज्यादा बोले जाने वाली लैंग्वेज है। आप कहीं पर भी जाते हैं सबसे ज्यादा आपको बोले जाने वाली लैंग्वेज यही मिलेगी। किसी भी कंट्री के लोग होंगे उन्हें कुछ भी नहीं आता होगा तो english तो आती होगी। english एक कॉमन लैंग्वेज है। अब हमने क्या कर दिया है, हिंदी को ना पीछे छोड़ दिया है। क्या छोड़ दिया गाइस, हिंदी को हमने पीछे छोड़ दिया है। क्या छोड़ दिया है, पीछे छोड़ दिया है। हिंद को कैसे याद रखेंगे, याद रखना, क्या रखोगे, कैसे याद रखोगे, रियर। नियर का मतलब क्या होता है, पास। रियर का मतलब क्या होता है, जैसे हम बोले ना रियर सीट पे बैठ जाओ, तुम्हारे लिए पहली सीट नहीं है, है ना। इसका मतलब होता है पीछे, फ्रंट मतलब आगे और फर्स्ट मतलब पहला, है ना। अब देखना जरा, गाड़ी बता देगी कि कौन किसकी नजरें कहां पर है। यहां पर गाड़ी बता देगी किसकी नजरें कहां पर है। देख रहे हो यहाँ पर ये मिरर में देख रहा है, आगे बैठा हुआ है लेकिन देख कहां रहा है, मिरर में। तो हिंद का मतलब क्या हो गया आपका, रियर। फ्रंट सीट होती है गाड़ी में जब बैठते हो आप बोलते हो ना फ्रंट सीट पे बैठूंगा मैं, है ना, लेकिन रियर सीट भी होती है। रियर सीट का मतलब है पीछे वाली सीट जो होती है। और अगर कोई तुम्हारा प्यार करने वाला, चाहने वाला पीछे बैठ जाए तो तुम ऐसे मिरर से पीछे देखते रहते हो। क्या करते रहते हो, बिल्कुल सही कह रहे हो। अगर कोई पीछे बैठ जाए, सपोज करो फैमिली जा रही है, पापा बैठ गए आगे, मैडम बैठ गई पीछे, तो तुम क्या करोगे, ऐसे ही देखोगे।
तो ये रियर को याद रखना, रियर मतलब पीछे। तो हिंद का क्या मतलब हो जाता है गाइस? इसका मतलब होता है हिंदी से कनेक्ट करना, जो कि गलत बात है, नहीं करनी चाहिए, मातृभाषा है, लेकिन याद रखना हिंदी तो हमें आ ही जाएगी क्योंकि हम उसी में पले बड़े हैं। english सीखना इंपॉर्टेंट है और जब से आप लोग ssc adda पर आए हो इससे बेस्ट आपको कुछ नहीं मिल सकता। नेक्स्ट नंबर है आपका मीडिएशन। याद रखिएगा, अच्छे से वर्ड को पढ़िएगा और तब आगे बढ़िएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। उसके बाद हॉस्पिटल, ऐसा किसने बोला? कुछ भी। इसका मतलब तुम्हें गाड़ी चलानी नहीं आती, तुम बेकार के ड्राइवर हो, तुम हैवी हैवी ड्राइवर हो ही नहीं, है ना, तुम लाइट ड्राइवर हो, लाइट। चलो यहां पर है मीडिएशन। मीडिएशन का मतलब होता है प्रेयर, इंटरवेंशन, मेडिटेशन, फॉरगिवनेस। जल्दी से आंसर करेंगे सारे बच्चे और सेशन को लाइक शेयर करना इंपॉर्टेंट है, फटाफट से शेयर करिएगा। चलो यहां पर प्रेयर का क्या मतलब होता है? पूजा करना। इंटरवेंशन मतलब दखल देना, दखल देना, दखल देना किसी के बीच में। मेडिटेशन का मतलब क्या है? योगा। योगा एक वर्ड से निकली है युज। युज का मतलब क्या होता है? इंटीग्रेशन, मतलब जब हम क्या करते हैं, चीजों को जोड़ते हैं। मेडिटेशन का मतलब हुआ योगा, और योगा निकली है कौन से वर्ड से? युज वर्ड से, why you जी, है ना, that is युग, you can say also, है ना। यहाँ पर फॉरगिवनेस मतलब माफी, फॉरगिव कर दिया, क्या कर दिया? माफ कर दिया। आंसर बताएगा जल्दी से क्या हो जाएगा। सेकेंड नंबर मीडिएटर होता है। मीडिएटर वैसे ही मीडिएशन में होगा। जैसे सपोज करो तीन दोस्त हैं, तीनों में क्या होगी? लड़ाई होगी। अब तीनों में जो लड़ाई हुई है, बीच वाला जो है वो बेचारा लड़ता नहीं है, तो जो दो में लड़ाई हुई है वो बीच में क्या करेगा? मीडिएटर का काम करेगा, और दो चार थप्पड़ उसके भी लग जाएंगे, क्योंकि जो मीडिएटर होता है वो हमेशा ही दोनों साइड से पिटता है। याद रखना, जो भी पर्सन मीडिएटर होगा, है ना, जो भी पर्सन मीडिएटर होगा वो दोनों साइड से ही पिटेगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है ना, क्योंकि वो बेचारा ना यहाँ का है ना वो यहाँ का है, उसको दोनों साइड से थप्पड़ लगने वाले हैं। सिनोनिम का मतलब होता है कि सेम मीनिंग बताना। सिनोनिम का मतलब होता है सेम मीनिंग बताना। तो यहाँ पर मीडिएशन जो होगा उसका मतलब हो जाएगा इंटरवेंशन। जब हम बीच में दखल अंदाजी कर देते हैं, किसी को, किसी को बचाना चाहें या फिर किसी को मरवाना चाहें कि मार दे मार दे कुछ नहीं हो रहा, बढ़िया है, है ना, काम खत्म कर। क्या कर गाइस? काम खत्म कर। बहुत सारे बच्चे जैसे ही मीडिएशन देखेंगे तुरंत लगा देंगे मेडिटेशन। ये एक ऐसा वर्ड है जो कि हमें कहीं ना कहीं ये सोचने पे मजबूर कर देता है कि सेकंड पे क्वेश्चन करना है, बट अगर ये आंसर कर दिया तो गलती हो जाएगी, याद रखना। अगर ये आंसर कर दिया तो गलती हो जाएगी, याद रखना। नेक्स्ट नंबर आप लोग के सामने फटाक से एंड खटाक से। मेडिटेशन क्या होता है देख लो, करते हो तुम मेडिटेशन? आप लोग करते हैं कि नहीं? जल्दी बताएगा। मेडिटेशन करते हो?
मेडिटेशन करते हो, मेडिटेशन अपने दिमाग को शांति देते हो, रेस्ट देते हो, ठंडा करते हो इसको, या फिर रात दिन बस यही है M T S M T S M T S M T S होना चाहिए, लेकिन एक लिमिट तक, उसके लिए एफर्ट भी डालो। कुछ लोग क्या होते हैं, सोचते रहते हैं, करते कुछ नहीं, है ना। तो जब आपको अपनी बॉडी को रिलैक्स करना हो, अपने दिमाग को रिलैक्स करना हो, अकेले के कहीं जाइए, आराम से बैठ जाइए और अपने मन को शांत करिए। और शांत करने का तरीका बस यही है एक, उसके लिए गंजा गुंजा होने की जरूरत नहीं है, याद रखना, ऐसे टीका वीका लगाने की जरूरत नहीं है, जैसे हो वैसे ही चलेगा, बस मेडिटेशन कर लेना। क्या कर लेना, योगा जरूरी है। कोई भी नहीं करता, मैं भी नहीं करती, तो मैं तुम्हें क्या पूछ रही हूँ, मेरे पास टाइम नहीं है करने का, लेकिन बहुत जरूरी है जीवन में। कुछ टाइम बाद ये वाला टाइम याद आएगा कि किया होता तो शायद हमारा ये गलत टाइम नहीं चल रहा होता, ठीक है ना। तो ये रही आपकी मेडिटेशन। नेक्स्ट नंबर देखिएगा, फिर आप ऐसे ही लाइट महसूस करेंगे। देखो जैसे ही यहाँ पर हल्का महसूस कर रहा है ना, देख रहे हो, जब हम योगा करते हैं ना, ये मैंने पर्सनली फील किया है, तो मैं ऐसे ही अपने बॉडी से और अपने माइंड से बहुत ही रिलैक्स, बहुत ही काम और बहुत ही लाइट फील करते हैं। बहुत जरूरी है ये सारे काम, कुछ दिन बाद समझ में आएंगे जब बुढ़ापा आएगा तुम्हें, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट नंबर आपके सामने, अर्स्टवाइल का क्या मतलब हो जाता है, और ये इतने गंदे लाइक्स किस लिए, ये इतने गंदे लाइक्स किस लिए भाई, <clears throat> इतने गंदे लाइक्स किस लिए, इतना इतना खराब लाइक क्यों कर रहे हो? गंदी बात है ना, बहुत गंदी बात है। सेशन को शेयर करिए और लाइक बिल्कुल भी आधे आधे नहीं, पूरे पूरे, सो राधे राधे, ठीक है, पूरे पूरे। नेक्स्ट नंबर आप लोगों के सामने, अर्स्टवाइल का मतलब सिनोनिम बताना है, फॉर्मर, अनसर्टेन, फॉल्स या फिर प्रेजेंट। बहुत ही बढ़िया, यहाँ पर फोर्थ नंबर भी आने लगा, मैम पास फोर हो जाएगा, मैम फर्स्ट हो जाएगा, मैम सेकंड हो जाएगा। बहुत सारे बच्चों के यहाँ पर कमेंट्स आने लगे हैं। Well done guys, well done. Erstwhile का मतलब क्या हो जाता है, फॉर्मर, अनसर्टेन, जो निश्चित ना हो, है ना, निश्चित ना हो जो चीज। फॉल्स मतलब झूठा, गलत। प्रेजेंट मतलब यस मैम प्रेजेंट, जैसे मैं बोलूं वो आया कि नहीं आया, तुम बोल मैडम क्या बोल, बच्चे क्या बोलते हैं, यस मैम मैं आया हूँ, तो मैडम बोलती है आके भी तुमने क्या कर लिया, पढ़ना लिखना तो है कुछ है नहीं। फॉर्मर का मतलब होता है जब हम बात करते हैं कि पहले मैं कैसी थी और अब मैं कैसी हूँ, है ना। तो जब मैं पहले मैं कैसी थी अब मैं कैसी हूँ, मैम सेकंड होगा, सेकंड होगा, सेकंड होगा। बहुत सारे बच्चों का सेकंड आंसर है, याद रखना। अर्स्टवाइल, वाइल का क्या मतलब होता है आपको पता है ना, वाइफ नहीं है, वाइल है। वाइल का मतलब होता है, वाइल मतलब जबकि, है ना, व्हेन मतलब जब, कि जब भी कभी मैं पहले कैसे हुआ करती थी, मैं सुंदर हुआ करती थी, मैं कैसी हुआ करती थी, सुंदर। Now I am old, she is saying I am not, है ना, she is saying this I am not, she is saying that I am old, I am not saying it guys, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रही है कि मैं पहले सुंदर हुआ करती थी, तो फॉर्मर यूनि मिस यूनिवर्स है, कैसे पहली मिस यूनिवर्स है, ये कौन है, पहली मिस यूनिवर्स है जो पहले बनी थी। अब बोल रही है नाउ आई एम ओल्ड, क्या बोल रही है, मैं कौन हूं, अभी मैं ओल्ड हो गई हूं, मैं कैसी हो गई हूं, ये बोल रही है मैं नहीं, ठीक है ना। यहाँ पर क्या बोल रही है कि मैं अब ओल्ड हो गई हूं। सूरज ठाकुर, तुम ठाकुर हो? Are you serious? हाँ बिल्कुल पूनम, है ना। तो ये बोल रही है, बोल रही है पहले मैं बहुत यंग हुआ करती थी, पहले मैं बहुत सुंदर हुआ करती थी। ये भी ऐसी बोलती थी मैं इतनी सुंदर हूं, मैं क्या करूं, है ना। बट सारे लोग बोलते थे क्या करे, दोबारा मेकअप लगा ले और ज्यादा सुंदर हो जाएगी। क्या होता था, दोबारा मेकअप लगा ले और ज्यादा सुंदर हो जाएगी। अर्स्टवाइल का मतलब क्या हो जाता है गाइस, फॉर्मर। क्या हो जाता है, फॉर्मर। फॉर्मर मतलब पहले। क्लियर हुआ कि नहीं? <coughs> लेनोवो टैब, ओके, मजा आ रहा है कि नहीं, क्लियर हुआ कि नहीं, जल्द से बताएगा सारे बच्चों को, सब अच्छे से समझ में आना चाहिए। पिक्चर के साथ हमें सब कुछ अच्छे से क्लियर होता है, क्योंकि अगर कोई मूवी, जैसे कि सपोज करो मैं कोई मूवी देखने जाऊं, रिसेंटली कौन सी मूवी रिलीज हुई है बता दो जल्दी से, तुम्हें तो पता होगा, तुम्हें तो सब पता होता है, बस तुम्हें पढ़ने के बारे में पता और तुम्हें सब पता है। <laughs> Thank you so much guys, thank you, thank you and thank you. Next number आप लोग के सामने डिसीव का मतलब पूछ रही हूं मैं। डिसीव का मतलब एक होता है रिसीव करना, रिसीव है ना, एक होता है डिसीव। डिसीव का क्या मतलब है, चीट। याद रखना, बहुत बार पूछा गया है ये वर्ड। डिसीव का मतलब क्या हो जाता है, चीट करना। ऐसे ही थॉट आया तो सोचा लगा देती हूँ, इंपॉर्टेंट है तुम लोगों के लिए। डिसीव करना क्या, कि मैंने उसका कॉल रिसीव किया था बट उसने मुझे चीट कर दिया। क्या कर दिया, मैंने उसका कॉल तो रिसीव किया था, मैं हमेशा उसका कॉल रिसीव करती हूँ, बट एट the end उसने क्या किया, मुझे ही डिसीव कर दिया। पठान मूवी रिलीज हुई है, मैं तुम्हें ऐसी ही स्टोरी सुना दूं और मूवी ना दिखाऊं तो तुम्हें मजा आएगा? बताओ। मैं तुम्हें ऐसी स्टोरी सुना दूं मुंह से, शाहरुख खान है, दीपिका है, ये है, वो है, मजा आएगा या नहीं? या जब पूरी अच्छे से मूवी देखोगे जाके, एक एक चीज बढ़िया, एक्शन मूवी, यहाँ पर सब कुछ बढ़िया से देखोगे तब मजा आएगा, है ना। जब मूवी देखोगे तभी ना। तो पिक्चर इसलिए लगाई जाती है, और मैं इसलिए स्पेशली आप लोगों के लिए पिक्चर लगाती हूँ, इतनी मेहनत करती हूँ, इतना एफर्ट डालती हूँ कि आप लोगों को इजी लगे english, क्योंकि english इजी है। तुम लोगों ने हवा बनाया हुआ है उसका कि बहुत बेकार है मैडम, समझ नहीं आती, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट नंबर देखो आपके सामने, करेक्टली स्पेल्ड बताना है कौन सा है, करेक्टली स्पेल्ड बताएगा कौन सा है गाइस, फटाक से, फटाक से एंड खटाक से। मजा नहीं आएगा क्योंकि मैंने वो मूवी देखी नहीं, तुमने देखी है कि पता नहीं। तुम्हारे तो मजे ही हैं यार, क्या ही करना है, तुम्हारे मजे हैं, तुम्हारे मजे हैं। डेफिनेशन, ट्यूशन, ट्यूशन, परफेक्शन, जैसे हम बोलते हैं ना she is perfect, कैसे बोलते हैं, she is perfect और he is perfect.
तीसरा नंबर, तीसरा नंबर, पहला नंबर, पहला नंबर। बहुत सारे बच्चे फर्स्ट नंबर भी बोल रहे हैं। यहाँ पर बताना करेक्टली स्पेल्ड। डेफिनेशन क्या हो जाती है? डेफिनेशन परिभाषा किसी चीज की, है ना, कि ये इसकी परिभाषा नहीं होती। ट्यूशन मतलब जिसमें हम पैसा बर्बाद करते हैं, पढ़ते नहीं हैं। परफेक्शन है ना, जिसको हम बोले वो परफेक्ट है। परफेक्शन मतलब अबाउट 99%, क्योंकि 100% कोई नहीं होता। तो डेफिनेशन, ट्यूशन, कौन सी वाली सही है? ये गलत हुई, ये गलत हुई, ये गलत हुई। Answer is only third option. क्या हो जाएगा इस answer is only third option. Next number आप लोग के सामने जल्दी से आ रहा है इसका पिक्चर, देख रहे हो यहाँ पर ट्यूशन पढ़ रही है बच्ची। क्या पढ़ रही है? यहाँ पर पढ़ रही है बच्ची ट्यूशन। बहुत बढ़िया गाइस, बहुत बढ़िया। Tuition is the only right option is T U I T I O N. देखो आधी english जो है, जो हम देख रहे हैं ना, उन्होंने खराब कर रखी है। तुम कहीं भी चले जाओ, गली में, नुक्कड़ में, गांव में, शहर में, ट्यूशन लिखा होगा। कैसे वाला? ये है ना, ये लिखा होगा। तो हम शुरुआत से यही देखते आ रहे हैं। अब हमें जब मैम पढ़ा रही है कि ये होता है, तुम्हें लगता है कि क्यों इतने दिनों से तुम ऐसे ही पढ़ते आ रहे हैं और सही था, किसी ने कभी टोका ही नहीं, है ना, क्योंकि टोकेगा कोई कैसे, किसी को पता ही नहीं है। ठीक है, आंसर ये होगा ट्यूशन, जो कि बिल्कुल सही स्पेलिंग है। Tuition is the only right option guys. Tuition होगा यहाँ पर, क्या हो जाएगा? ट्यूशन हो जाएगा। क्लियर और नॉट? बहुत बढ़िया। नेक्स्ट नंबर आप लोग के सामने फटाक से एंड खटाक से, बहुत बढ़िया सा वर्ड है। मेनिया आपको पता है ना क्या होती है? सनक। मेनिया होती है सनक, और यहाँ लिखा हुआ है एबनॉर्मल फॉन्डनेस। फॉन्डनेस का मतलब होता है पसंद, है ना। जब हम बोलते हैं वो मेरी पसंद है, मैं उसको बहुत पसंद करता हूँ। फॉन्ड ऑफ क्या हो जाता है guys? Fond of, fond of, fond of. ये देखो, मेलोमैनिक, मेलेमैनिक, मेलोमैनिक या फिर मेलोमैनाइक, मेनाइक, इट्स मेनाइक, ठीक है। मेनिया क्या होता है? मेनिया होता है ना सनक, बताया ना, ये रूट वर्ड होती है सनक। क्या? सनक, जिसको म्यूजिक की सनक होती है, मेलो, मेलोडी होती है ना, मेलोडी है चॉकलेटी, वो वाली नहीं, मेलोडी एक टॉफी भी है और मेलोडी होती है जैसे हम बोलते हैं ना मेलोडियस सॉन्ग है, मतलब इसकी धुन जो है बहुत अच्छी है। मेलोडी एक टॉफी भी होती है और कहीं ना कहीं धुन, ट्यून और सारे गा मापा है ना, उनसे कनेक्टेड होती है। किससे होती है गाइस? सा रे गा मा, है ना, पा धा नी सा, इनसे। तो ये क्या हो गई आपकी मेलोडी। अब याद रखना मेलेमेनाइक, मेलेमेनाइक का मतलब होता है एबनॉर्मल फॉन्डनेस ऑफ म्यूजिक। यहां से देख के बता, जब बहुत चतर बन रहे हो तुम, है ना, यहां से देख के बता रहे हो ना नीचे से कि मैम ये होगा, कोई बात नहीं, बता लो, कोई दिक्कत नहीं है। ये हार्ड वर्ड था इसलिए मैंने तुमसे पूछा ही नहीं, मैंने खुद से आंसर यहाँ पर पहले से लगाया हुआ था। मेलेमैनिक का मतलब हो जाता है आपका एक ऐसा पर्सन जिसको म्यूजिक की सनक हो कि नहीं नहीं म्यूजिक म्यूजिक एंड म्यूजिक। जैसे तुम लोगों ने देखा नहीं होगा कि जब हम कभी-कभी घर में रहते हैं तो गली में से अगर कोई निकलता है या फिर स-, कोई निकलता है सड़क पे से, इतना तगड़ा म्यूजिक बजा के रखता है कि हम जो हमारे घर के शीशे होते हैं वो भी ऐसे धड़ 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 करते हैं, करते हैं ना। तो वो क्या होती है, वाइब्रेशंस होते हैं, इतना ज्यादा लाउड म्यूजिक होता है कि हमारे घर के, है ना, दो चार बर्तन यहाँ वहां गिर जाते हैं। फिर मम्मियां बकती गाली, है ना, कि पता नहीं कौन है, पागल है, ये है वो है, फिर पापा पे आ जाता है number. Answer is only guys melomaniac. तो याद रखना मेलो मतलब मेलो, ई नहीं, ये नहीं, ये नहीं, सिर्फ मेलोमेनिक, ठीक है। यहां पर देखेंगे कौन आने वाला है, <clears throat> कौन है जैसे बता दो, यो यो हनी सिंह, राइट, यो यो हनी सिंह, जिसको क्या है, एबनॉर्मल फॉन्डनेस ऑफ म्यूजिक, वो पर्सन जो बहुत ही बुरी तरह के से आ, क्या करता है, पसंद करता है किसको, गानों को, म्यूजिक को। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना, very well done guys. Next number तुम लोग के सामने फटाक से पहुंच रहा है, सिनोनिम बताना है फीन का, इट्स फीन, ये फीन होती है, फीन, फीन मतलब प्रेफर, प्रिटेंड, प्रिपेयर या पोस्टर। पोस्टर बोल रहा है पोस्टर छपवा दो अखबार में कि एमटीएस का पेपर निकलने वाला है अब की बार में, है ना। जैसे ऐसा बोले ना, तुम बोलो मम्मी पोस्टर छपवा दो अखबार में, एमटीएस का पेपर निकलने वाला है अब की बार में, क्योंकि हम हैं एक ऐसी जगह पे जहां पर हमेशा ही चीजों की प्रैक्टिस हम लोग करते रहते हैं और अच्छे से पढ़ते रहते हैं। Very well done guys, very well done, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <clears throat> यहां पर बोल रहा है फीन, फीन का क्या मतलब हो जाता है, प्रेफर करना। प्रेफर का मतलब है कि मैं इस चीज को पसंद करता हूं। जैसे मैंने बोला कि भाई ये चाय की, चाय का कप है, ये टी है तुम्हारी, और ये है क्या, कॉफी। तो तुम क्या बोलोगे कि मैं प्रेफर करूंगा किसको, कॉफी को। तो जो जहां पर कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिसमें से आपको चूज करना होता है, तो अगर आप किसी को प्रायोरिटी दे रहे होते हैं तो हम उसको बोलते हैं प्रेफर। प्रिटेंड करना मतलब जो आप है नहीं वो आप बन के दिखा रहे हैं। प्रिपेयर मतलब कोई चीज की तैयारी करना। पोस्टर, पोस्टर तुम्हें पता ही है क्या होता है कि पोस्टर या तो अच्छे लगते हैं अच्छे चीजों के या फिर गलत चीजों के लगते हैं, तो पोस्टर लग रहे हैं यहाँ पर। फीन का सिनोनिम बताना है, याद रखना। फीन का सिनोनिम क्या हो जाता है आपका, प्रिटेंड करना। जैसे हम बोले you look not pretty, मतलब तुम कैसे नहीं, तुम प्रिटी नहीं लगती हो या नहीं लगती हो प्रिटी। सामने वाली को बोल रही है, सामने वाली हमेशा ऐसा फील करती है कि मैं हमेशा सुंदर लगती हूँ, लेकिन सामने वाले ने उसका भ्रम दूर कर दिया। वैसे भी लड़कियां ही लड़कियों की दुश्मन होती हैं मैक्सिमम बात है, क्योंकि लड़के तो सभी को प्रेज कर देते हैं, बहुत अच्छी है, है कि नहीं। लड़के दिमाग से बहुत सेटल्ड होते हैं ना, उनको लगता है कि यार किसी को भी बुरा नहीं लगना चाहिए। लड़कियां ही बोलती है नहीं नहीं ये ऐसे नहीं होना चाहिए था, ये नहीं नहीं ये वैसे नहीं होना चाहिए था, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है, you look not pretty, सामने वाले ने क्या कर दिया, सामने वाले का भ्रम दूर कर दिया। क्या कर दिया है, सामने वाले का भ्रम यहाँ पर दूर कर दिया है कि तू अच्छी नहीं लगती तो ज्यादा मत बन। क्या हो गया गाइस, तू अच्छी नहीं लगती तो ज्यादा मत बन। ये फीन को कैसे याद रखेंगे, सीन बना लेना।
कि जब देखो नए नए सीन बना के रखती है, तू इतनी भी सुंदर नहीं है। क्या है? तू इतनी भी सुंदर, हाँ देख कैसे बोल रहे हैं, हाँ मैम, है ना, कितना बदतमीज हो तुम लोग। नारी ही नारी की दुश्मन होती है। सिम्मी सही कह रहे हो तुम, हाँ हाँ बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया। आंसर क्या हो जाएगा? Pretend. Very well done guys. Next number आप लोगों के सामने जल्द से पहुंचा, जल्दी से आगे बढ़ाओ सेशन को, ऐसे नहीं काम चलेगा। बिमोन का क्या मतलब हो जाता है? बिमोन का उल्टा बताना, याद रखना। बिमोन का उल्टा, बिमोन का उल्टा बताना है, जल्दी से बताइएगा, <clears throat> सारे बच्चे बताएंगे जल्दी से बिमोन का उल्टा। अब देखें, देखो जैसे कि आपको पता है रूट वर्ड से ये वर्ड आपका याद हो जाएगा। कैसे? मोन, मोन का मतलब पता है ना, एक मोन होता है हिंदी में अगर मैं बोलूं कि चुप हो जा, है ना, चुप। मौन धारण हम कब करते हैं? जब किसी की डेथ हो जाती है, ठीक है। ये जो मौन होता है, मौन, इसका क्या मतलब होता है? जब आपको दुख हो रहा होता है, सॉरो, ग्रीफ, है ना, सैड हो अगर आप, है ना, जब आपको दुख होता है तो हम क्या बोलते हैं? वो मौन है। क्या है? मौन है। मतलब मून मतलब चांद, मौन मतलब दुख। अब कैसे याद रखना है बिमोन, कि जब भी कोई पर्सन दुखी होगा, है ना, तो हम उसको क्या बोलेंगे? बेचारा दुखी है, है ना, बेचारा गरीब है तो दुखी है। मौन का मतलब क्या हो गया? दुखी। उल्टा बताना, याद रखना। सोरो का मतलब क्या? दुख। क्या हो गया भाई? दुख। लेमेंट का मतलब नहीं पता मैडम, क्या पता यही हो आंसर में, है ना मैडम। लेमेंट का मतलब नहीं पता। चलिए बहुत बढ़िया, जल्दी सेशन को बढ़ाओ यार, गलत बात है। लेमेंट का मतलब भी होता है वो पर्सन दुख, दुखी, सौरो जिसके पास होता है। जॉयफुल, भैया खुश, एकदम खुश मिजाज। लेमेंट को याद करने का एक तरीका है, वो लेमन है। ले, लेमन मतलब पता है ना क्या होता है? लेमन मतलब है कि बिल्कुल ही नॉर्मल इंसान है, जैसे हम बोलते हैं ना लेमन लैंग्वेज में, जिसको ज्यादा कुछ नहीं आता है बट स्टिल वो कैसा रहता है? खुश रहता है। कैसा रहता है? खुश रहता है। आंसर कौन सा होना चाहिए? Answer is only fourth option guys, fourth option is the only right option. Ah okay, Rachna is saying ma'am मैंने सबसे पहले आंसर किया, बहुत बढ़िया Rachna, well done, keep it up, आगे बढ़ते रहिए ऐसे ही जीवन में अपने। देख रहे हो यहाँ पर ये दुखी है, बताओ एक वर्ड लिखो बेचारे के बारे में, सारे बच्चे एक एक वर्ड लिखेंगे इसको खुश करने के लिए। देखते हैं कि किसका वर्ड सबसे अच्छा होगा, जिसका वर्ड भी सबसे अच्छा होगा मैं उसके कमेंट को पढ़ूंगी। इस बेचारे को खुश करना है, एक वर्ड लिखना है, एक वर्ड जिसका सबसे इंटरेस्टिंग वर्ड होगा उसको मैं यहाँ पर कमेंट सेक्शन में उसके नाम के साथ बोलूंगी इस बच्चे ने लिखा है। जल्दी से जल्दी से, ऐसी ही चीजें याद होंगी, कभी भी ऐसी चीजें याद नहीं होंगी जैसे तुम बैठ जाते हो बीमोन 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 करके, है ना, और लिख दो सैड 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 सैड, पूरे घर में गीता गाते घूमो, लेकिन बाद में भी वो याद ना आए, ऐसा कभी नहीं होगा।
Oh my God, Sandhya is saying love you. इसको ब्रेड, चमकू, jubilant, don't worry, epitome, okay, I support you, okay, शुक्रिया। <laughs> You have to be the best, oh my God. अच्छा चुप हो जाओ ऐसा, <laughs> चलो बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चों का सही था, बहुत बढ़िया बच्चे, चुप हो जाओ, कोई बात नहीं, देख कितना सारा सपोर्ट मिल गया तेरे को, अब चुप रहना है, अब नहीं, देखो हो गया चुप, चुप हो गया बेचारा, कुछ नहीं कह रहा, ठीक है ना, चला गया वो, कह रहा है ठीक है मैं अब चुप हूँ, शांति से हूँ, जाके मैं कुछ अच्छा खाऊँगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट है आपका big gun, huge gun, great power with many guns और मेनी बॉडीगार्ड्स। आंसर करना है जल्दी से सभी को, सेशन को लाइक भी करेगा और शेयर भी करेगा, इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। सेशन को लाइक एंड शेयर करना गाइस इंपॉर्टेंट है, जल्दी से लाइक करिएगा। बिग गन का मतलब क्या हो जाता, बिग गन, बस ठीक है बाबू, you are so cute, ये क्या होता है, उसको ऐसा थोड़े ना बोलना था, प्यार से बात करनी थी बस, इतना ज्यादा प्यार नहीं दिखाना। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। यहाँ पर देखो बिग गन का क्या मतलब होता है, जैसे कि आपको पता है कल मैंने बताया था बाइट द बुलेट, याद है, कराया था कि नहीं, जल्द से बताओ। तो मैं कहीं ना कहीं चीजों को आपके कनेक्ट करना चाहती हूँ हर दिन। बाइट द बुलेट का क्या मतलब था, कमेंट करेंगे सारे बच्चे। बाइट द बुलेट का क्या मतलब था कि अगर तुम्हें कोई गोली खाने के लिए बोले तो तुम्हें कैसा लगेगा, अच्छा कि खराब? <coughs> फटाक से बताइएगा कि बाइट द बुलेट का क्या मतलब था कि अगर तुम्हें कोई गोली खाने के लिए बोले तो हमने बोला था कोई ऐसी चीज जो कि हमें बहुत खराब लगेगी, है ना, कोई बहुत खराब लगने वाली चीज को हम बोलेंगे बाइट द बुलेट, राइट, ठीक है। अब यहाँ पर बोल रहा है बिग गन, मतलब एक ऐसी गन जिससे क्या निकली और गोली, और बाइट द बुलेट का मतलब कोई ऐसी चीज जो हमें बहुत खराब लग रही है, और बिग गन का मतलब होता है ग्रेट पावर, है ना, एक ऐसा पर्सन जिसके पास बहुत सारी पावर होती है। क्या होती है गाइस, बहुत सारी पावर होती है, है ना। वेरी वेल डन गाइस, कल बाइट द बुलेट था, आज आ गया बिग गन। ये सारे ईडम फ्रेज एमटीएस के एग्जाम में पूछे गए हैं, तो सारे के सारे आपको याद होने चाहिए, समझ में आने चाहिए। जल्दी से बढ़ेंगे आगे, second number is the only right option, और देखो अब कौन आएगा, my all time favourite R Modi ji, है कि नहीं, are my all time favourite my R Modi ji, not my, है ना, क्लियर हुआ। अब बोल रहे हैं ग्रेट पावर, तो ये क्या है, एक ऐसे इन्फ्लुएंसर जिनको, जिनको देख के कोई भी इन्फ्लुएंस हो जाता है, उनको लगता है कि नहीं नहीं मैं भी ऐसा ही बनने वाला हूँ। क्या हो जाता है, मैं भी ऐसा ही बनने वाला हूँ। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, great power, are respected PM साहब, Are respected PM साहब, तो ग्रेट गन हो जाएगा ये। क्या हो जाएगा गाइस? ग्रेट गन। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जल्द से आगे बढ़ेंगे, फटाक से एंड खटाक से, जल्दी से सेशन को शेयर मारेंगे एक बार। अंडर द वेदर, ये सबको पता होगा। Under the weather, well, unwell, winter और चिल्ड। जैसे कि आपको पता है बढ़िया मस्त ठंडी चल रही है और ठंडी में अगर कहीं पर बर्फ गिर जाए, है ना, ठंडी में अगर कहीं पर बर्फ गिर जाए तो हम बोलते हैं चिल्ड हो गया। और अगर कोई वहां से <laughs> सही वापस आ गया तो वो क्या है, वो सही है, वेल है। अगर किसी की तबीयत खराब होगी तो वो अनवेल है। जैसे कि मुझे भी ऐसा बोला कि चलते हैं कहीं घूमने, है ना, लेकिन मैंने बोला नाना भाई बहुत ठंड है, ठीक है ना। तो अब क्या हुआ कि जो लोग बर्फ देखने गए थे यहाँ से तो वो चले गए, ठंड है, चिल्ड हुआ मतलब माइनस डिग्रीज, है ना, माइनस में टेम्परेचर पहुंच गया। कुछ लोग जो थे वो सही आगे होंगे और कुछ लोग ऐसे जिनकी तबीयत खराब हो गई होगी। तो जिनकी तबीयत खराब हो गई होगी उनके लिए एक बार जोरदार तालियां, क्योंकि वो गए थे घूमने लेकिन तबीयत खराब होकर आ गए हैं। अंडर the weather का मतलब हो जाता है वो पर्सन जो कि ठीक ना हो, जो कि कैसा ना हो, ठीक ना हो। Unwell is the only right option. Clear हो रहा है ना? Unwell is the only right option. Session को शेयर करना इंपॉर्टेंट है गाइस, सेशन को शेयर करना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नंबर आप लोगों के सामने, लेकिन उससे पहले पिक्चर। I am sick, देख रहे हो, खाना पीना बेड पे मिलेगा, हर चीज बेड पे मिलेगी, मस्त है ना। जब भी हम बीमार हो जाते हैं तो ऐसे ही होता है ना, खाना पीना बेड पे मिलता है बहुत ही शानदार तरीके से। तो हम सोचते हैं कि कभी हम बीमारी पड़ जाए, कोई तो खातिरदारी करेगा, है ना। उसमें मम्मी दो चार बातें सुना देती है, पागल ये वो, है ना, बीमार हो गया, ये सब वो सब, दुनिया भर की चीजें। अंडर the weather का मतलब होता है जब कोई पर्सन बीमार हो जाता है, सिक हो जाता है। नेक्स्ट नंबर देखिएगा आपके सामने, go to the wind, go to the wind, इसका क्या मतलब होता है? Go to the wind, answer करिएगा जल्दी से। अपीयर, डिसअपियर, सीम या फिर सीमी। सीमी का क्या मतलब होता है? सीमी, सीमी फटाक से बताएगा सीमी का मतलब। देखो सीमी का क्या मतलब होता है? सॉर्डेड। सॉर्डेड का मैंने आपको वर्ड समझाया था और रात सवा ग्यारह बजे, है ना, ये वर्ड मैंने पढ़ाया था कि सौर को मैंने बोला था सुअर मतलब पिग, और डिड का मतलब सुअर ही ऐसे काम कर सकते हैं, वो लोटम पोटम हो, होते हैं कहाँ, कीचड़ में, तो वो क्या करते हैं, डर्टी काम करते हैं। तो सीमी का मतलब भी क्या हो जाता है, डर्टी। क्या हो जाता है गाइस? सीमी का मतलब भी क्या हो जाता है, डर्टी। तो यहाँ पर क्या रखेंगे, गो टू the wind का मतलब होता है अपीयर मतलब कोई चीज दिखना, डिसअपियर मतलब कि ऐसे फुम हो जाना, सीम का मतलब दिखना, लगना। और यहाँ पर सीमी का मतलब क्या है, डर्टी। यहाँ पर सीम का मतलब हो गया लगना, डिसअपियर का मतलब भूम, जैसे हम बोलते हैं ना भूम, उड़ गया कोई, क्या हो गया भूम, और दिखना <clears throat> गो टू द विंड, जैसे कि कोई हवा के झोंके के साथ उड़ गया, क्या हो गया गाइस, हवा के झोंके के साथ कोई उड़ गया, तो यहाँ पर क्या होगा, डिसअपियर हो गया। जैसे कि हम बोलते हैं ना, कुछ बहुत ज्यादा लड़कियां जो होती हैं, मैक्सिमम लड़कियां पतली होती हैं, तो हम बोलते हैं जब भी तेज हवा आए तो किसी चीज को पकड़ के रखियो, ऐसा ना हो कि तो उड़ जाए, है ना। तो वही पर्सन जो कि बहुत खाता है लेकिन कभी उसके शरीर में दिखता नहीं है कि हाँ वो कुछ खा रहा है, तो जब भी कभी हवा चलती है तो सारे लोग बोलते हैं पकड़ लियो मुझे, ऐसा ना हो कि तू हवा में उड़ जाए, फिर भी वो डाइटिंग पे आ जाती है कि नहीं नहीं मैं बहुत मोटी हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, डिसअपियर। क्या हो जाएगा guys, disappear is the only right option. Next number आप लोग के सामने जल्द से पहुंच रहा है, जल्दी से आंसर करिएगा सारे बच्चे। नेक्स्ट नंबर आप लोग के सामने खटाक से, सीमी का मतलब हो गया डर्टी, और पिक्चर देखेंगे, देखो डिसअपियर हो गया ना, गया अंदर, है ना, वो बेचारा हब्स में शॉप्स में चला गया, झाड़ियों में छुप गया जाके। वेरी वेल डन गाइस, मैं हूँ पिंकी अग्रवाल सेइंग मैडम मैं हूँ, ओके ऐसे हो तुम तो। जब भी हवा आए यार चीजों को पकड़ के रखा करो, घर से बाहर निकला मत करो, है ना। हाँ नहीं तो पापा की परी उड़ गई, ऐसे वाला सीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पापा की परी और उड़ गई। <laughs> नेक्स्ट नंबर आप लोग के सामने फटाक से एंड खटाक से जल्दी से। मैडम मिनाइक पहले भी आया था फिर से आ गया। ये है आपका मेगालोमिनाइक, मेगालो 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 और मेगालो। मैगी होता है मैगी, मैगी, मैगी वाला है मैगी, मेगलोमिनाइक, वो मेलो था मेलो, ये मेगलो है, है ना। देखो याद रखना, मेगा, मागा, मेगो और मैगी। मैगी में ए आता है, यहाँ पर ई लगा रखा है उसने। मैम एमटीएस की बुक कितने की मिलेंगी भाई? वाई चार सौ बावन एस कूपन कोड लगा के बहुत ही सस्ती, पांच बुक का सेट बहुत ही सस्ता, तीन से चार दिन में आपके घर पहुंच जाएगा आराम से। एमटीएस का महापैक अभी भी डबल वैलिडिटी पे है। वाई चार सौ बावन कूपन कोड नहीं लगाया तो क्या ही लगाया जीवन में, है ना। वाई चार सौ बावन कूपन कोड धड़ाधड़ लगा दो और बस बैच को खरीद लो, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और कहीं ना कहीं आपको अच्छे से पढ़ना भी है, जैसे आप यहाँ पढ़ रहे हैं दुनिया भर के पीडीएफ, दुनिया भर के दुनिया भर की चीजें, दुनिया भर के दुनिया भर की चीजें सब मिलेगा तुम्हें जो तुम्हें पढ़ना है। यहाँ पर आंसर देखना, अब यहाँ पर देखना है क्या कि मेगा, मेगा मॉल होता है ना, मेगा मैडम, मेगा का मतलब होता है कोई चीज जो हम बहुत ज्यादा चीज के बारे में सोचते हैं। मेगा, मेगा का क्या मतलब होता है कि हम कोई बहुत बड़ी चीज के बारे में सोच रहे हैं, है ना। तो यहां से इसको याद रखना है। देखो मेगो नहीं होगा, मैगी नहीं होगी, मेगा और मागा नहीं होगा। मिनायक मतलब सनक, है ना, क्या हो जाती है? सनक। जब हमें क्या होता है, सनक होती है किसकी? हमें सनक होती है बहुत बड़े बनने की, है ना, होती है ना। आ, आ, आएगी आएगी क्लास होती है रात को सवा ग्यारह बजे रात को क्लास होती है। विष्णु, अरे तुम दूर रहते होंगे यार, इसलिए देर हो रही है क्लास तुम्हारी बुक्स में। कुरियर वाले को तुम्हारे से कोई पर्सनल दुश्मनी थोड़ी ना है भाई, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान देना, मेगा का मतलब होता है कोई भी चीज जो बड़ी होती है, जब हम कुछ बड़ा सोचते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर इसका कनेक्टिंग वर्ड है मेगा आपका, ठीक है। सेकंड नंबर आपके सामने, लेकिन याद रखना मेगालोमेनियाक का मतलब हो जाता है क्वालिटी ऑफ बीइंग लार्ज और इंप्रेसिव। वो पर्सन जो एम्बिशियस होता है, अपने जीवन में कुछ बड़ा करना चाहता है, तो मेगा का क्या मतलब होता है? बड़ा। तो यहाँ पर जब भी कभी ऐसा वर्ड आ जाए, याद रखना एक ऐसा पर्सन जिसको बहुत बड़ा बनने की सनक हो, क्या हो, बहुत बड़ा बनने की जिस पर्सन को सनक होती है, हम उसको बोलते हैं मेगलोमेनाइक। क्या बोलते हैं गाइस? मेगलोमेनाइक। हाँ, कोड लगा डाला तो लाइव झिंगा लाला, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर आंसर क्या होने वाला है? सेकंड ऑप्शन। मेगा से इसको कनेक्ट करना बच्चे, ध्यान रखना, मेगा से कनेक्ट करना। कई बार ये वर्ड पूछा गया है लेकिन एकदम न्यू है, आपने पहले पढ़ा है कि नहीं? जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे कमेंट करके, ये वर्ड आपने पहले पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? वाई चार सौ बावन के बीच में एक कहां से आ गया? वाई फोर फाइव टू है बस। कूपन कोड लगाना है आज के आज, ठीक है ना, एकदम न्यू है और आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और आपको पता है हर दिन कुछ ना कुछ नया आपको ऐसा मिलता ही है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। और ये रही आपकी पिक्चर, जैसे कि जब हम रेडी हो रहे होते हैं, कोई पर्सन जो बोलता है बी एम्बिशियस, है ना, कि भैया पूरी तरीके से रेडी है वो इंसान, क्या करने के लिए, अपने सपनों को पूरा करने के लिए, है ना, कुछ बहुत बड़ा करने के लिए, बिग करने के लिए है। नहीं पढ़ा था ना, तो बस जो कहीं नहीं पढ़ोगे वो यहीं पढ़ोगे। SSC adda आपका सबसे फेवरेट चैनल है, था और रहेगा, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां से मिलेगा आपको सिलेक्शन, और हम बात ही नहीं करते, और हम बात ही नहीं करते, यहां से मिलेगा आपको सिलेक्शन, बशर्ते, है ना, आपको अच्छे से अपने एफर्ट डालने होंगे। क्या करना होगा? एफर्ट आपको डालने होंगे। थर्टीन नंबर यहाँ पर हुआ, और एम्बिशियस जब हम होते हैं तो हम ऐसे ही अपने हैंड्स को रब कर रहे होते हैं कि अब हमें बढ़िया चीज करनी है। नेक्स्ट ये देखिएगा आपका one word substitution, a place where plants are grown for sale. जब हम क्या, वहां पर प्लांट्स, वो जगह जहां पर हम पेड़ों को क्या करते हैं, हम उगाते हैं, किसके लिए? बेचने के लिए।
जल्दी से देखिएगा। <clears throat> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यहाँ पर देखो गार्डन बोल रहा है, गार्डन बोल रहा है, यार्ड बोल रहा है और बोल रहा है नर्सरी। कौन सा आंसर होना चाहिए? बहुत सारे बच्चों का फोर्थ ऑप्शन है, बहुत सारे बच्चों का थर्ड ऑप्शन है। और गार्डन तो सुना है मैम, गार्डन क्या हो जाता है मैम? ये नया वर्ड है। देखो ये नया वर्ड फटाक से अपनी कॉपी में क्या करो, इसको सेव करो, लिखो इसको। गार्डन का मतलब होता है वो पर्सन जो कि जॉयफुल होता है। जब भी आप गार्डन में जाते हो तो आपको खुशी होती है कि नहीं होती है? जब भी आप गार्डन में जाते हो तो आपको क्या होती है, खुशी होती है। गार्डन होता है बगीचा, है ना। यार्ड भी आपका एक टाइप का बगीचा, लेकिन गार्डन और यार्ड में डिफरेंस है, ध्यान देना। गार्डन जरूरी नहीं है कि उसकी फेंसिंग हो, फेंसिंग का मतलब है जरूरी नहीं है कि वो चारों तरफ से आपका उस पे दीवार हो, लेकिन यार्ड एक ऐसा, ऐसी जगह होती है घर के बाहर जिसके चारों तरफ दीवार होती है और वो गार्डन की तरह ही होता है। बट गार्डन में जरूरी नहीं होता है कि उसके चारों तरफ दीवार हो, गार्डन खुला होता है और यार्ड जो होता है वो आपका क्लोज्ड और एनक्लोज्ड बोल सकते हैं, वो होता है। तो यार्ड का मतलब होता है जहां पर चारों तरफ आपकी दीवार हो और बीच में क्या हो, गार्डन हो। आंसर क्या होगा, नर्सरी। नर्सरी मतलब जब जहां पर बच्चे पढ़ते हैं वो भी आपका नर्सरी होता है। जब हम छोटे थे तो हमने nursery, LKG, UKG, first, second, third ऐसे हम लोग आगे बढ़े हैं, लेकिन पेशेंस हमारे में ना तब था ना अभी है, है ना। तो आपको याद रखना है गार्डन में जब भी जाते हैं हम गार्डन हो जाते हैं, और यार्ड और गार्डन में डिफरेंस है, कई बार पूछा गया है और छोटी छोटी गलतियां ही सिलेक्शन से दूर लेकर जाएंगी आपको, छोटी छोटी गलतियां सिलेक्शन से दूर लेकर जाएंगी। और आंसर यहाँ पर है नर्सरी, जो कि इंपॉर्टेंट है। अब आपको पिक्चर देख के बताना है, हाँ यहाँ पर आ गया जॉयफुल। अब आपको पिक्चर देख के बताना है कि ये गार्डन है कि ये यार्ड है, जल्दी से बताएगा, ये गार्डन है कि ये यार्ड है। फटाक से पिक्चर देख के बताएगा ये गार्डन है कि ये यार्ड है। छोटी छोटी गलतियां प्रॉब्लम करेंगी, छोटी छोटी गलतियां प्रॉब्लम करेंगी। फटाक से आंसर करिएगा जल्दी से सारे बच्चे। ये गार्डन है कि ये यार्ड है, गार्डन है या फिर यार्ड है? आपको पता है ना, गार्डन मतलब एक खुली जगह है ना, खुली जगह, और जो यार्ड होता है घर के बाहर एक बंद जगह, चारों तरफ क्या है, दीवारें हैं। फटाक से बताइए, यार्ड लग रहा है ना घर के बाहर, और आप देख रहे हो यहाँ पर ये जो साइड में है, जिसकी पारखी आंखें होंगी उसने देखा होगा, ये यहाँ पर साइड में इन बच्चियों के बाद दीवार है, और यहाँ पर भी क्या है, दीवार है। दीवार है तो यार्ड, और नहीं है तो गार्डन, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट नंबर आप लोगों के सामने फटाक से एंड खटाक से जल्दी से, नेक्स्ट नंबर आप लोगों के सामने जल्दी से पहुंच रहा है, और ये रहा आपका क्वेश्चन।
अब ये कल क्वेश्चन करते करते हम लोग बीच में रह गए थे ना, कर नहीं पाए थे ना, क्योंकि क्या हुआ था ना, पावर कट हो गया था, है कि नहीं। उसकी तो मैं बात ही नहीं कर पाई तुमसे कि कल पावर कट हो गया था, तुमने सोचा होगा पता नहीं मैम को क्या हो गया, है कि नहीं। तो पावर कट हो गया था कल गाइस, जिसकी वजह से आपकी क्लास नहीं चल पाई थी। सेशन को लाइक शेयर करना इंपॉर्टेंट है, फटाफट से करिएगा। अब यहाँ पर आपका एक ऐसा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जो कि इंपॉर्टेंट है, बोल रहा है science that deals with the possibility and likely nature of life on other planets. ये मैंने आपसे पूछा था कल, पर इसको हम डिस्कस नहीं कर पाए थे। बॉटनी जो कि पेड़ पौधों की साइंस होती है उसको, एनाटॉमी जब हम बॉडी पार्ट्स में डील करते हैं उसकी बात करें, एक्सोबायोलॉजी है ना, बायो का मतलब क्या होता है, जीवन, लाइफ। एक्सोबायोलॉजी इसका सही आंसर है, बहुत बढ़िया। जब हम क्या करते हैं, जब हम डील करते हैं किसमें, जैसे हम बोलते हैं कि मार्स पे क्या है, मार्स पे जीवन है और हम जाएंगे मार्स पे, वहां कोई हमें कम से कम पढ़ने के लिए तो नहीं बोलेगा। क्या बोलेगा, हमें कम से कम पढ़ने के लिए तो नहीं बोलेगा ना, कोई भी नहीं बोलेगा कि भाई पढ़ ले, है ना। तो हमें पढ़ना ही नहीं है, हमें यहाँ रहना ही नहीं है। जैसे कि बोलते हैं ना, ई गोले पर हमें ना ही रहना है, हम अपने गोले पर जाएंगे। क्या, जैसे हम बोलते थे ना, यही गोले पे हमें नहीं रहना, हम अपने गोला पर जाएंगे। तो तुम्हारा गोला मार्स हो गया, क्या हो गया, मार्स। मार्स पे लाइफ पॉसिबल है कि नहीं है वो तो बाद में बात करेंगे। तुम्हें तो खुशी ये हो गई होगी कि वहां तो पढ़ना ही नहीं पड़ेगा, है ना, वहां तो मजा आएगा, वहां तो कोई भी ऐसा नहीं होगा जो बोलेगा पढ़ ले। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Exobiology is the only right option. और इसको ऐसे याद रखना, मार्स पे लाइफ है कि नहीं है इसके ऊपर डिस्कशन है, ठीक है ना, इसके ऊपर डिस्कशन है कि मार्स पे लाइफ है कि नहीं है। Second number is the only right option. और ये देख लो, प्लैनेट्स जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अच्छा जल्दी से बताओ, ड्वार्फ प्लैनेट कौन सा है? ड्वार्फ प्लैनेट, ड्वार्फ प्लैनेट किसको हमने बोला है कुछ दिन पहले ही, ड्वार्फ प्लैनेट, और उसको प्लैनेट की लिस्ट से हटा दिया है। ड्वार्फ प्लैनेट किसको बोला है? ड्वार्फ प्लैनेट किसको बोला है? जल्दी से बताएगा सारे बच्चे। जीएस, जीएस का क्वेश्चन फटाक से बताएगा, जल्दी से बताएगा। Dwarf planet, Pluto, very well done, Pluto. Dwarf का मतलब होता है बोना, बोना, और नॉम, नॉम भी होता है क्या, बोना। ये जी नॉम, लेकिन नॉम बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, नॉम, G N O M E, बोना होता है। और जो आपका ड्वार्फ होता है वो भी, प्लूटो सबसे छोटा वाला प्लैनेट था ना, सबसे छोटे वाला, इसको हमने उसको कंसिडर कर लिया है कि वो ड्वार्फ प्लैनेट है। क्या है भाई, ड्वार्फ प्लैनेट। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट नंबर आप लोग के सामने जल्द से पहुंच रहा है, making deep sound showing great pain. जब आपको बहुत दर्द होता है तो दर्द में जो आवाज निकलती है उसको हम क्या बोलते हैं, जैसे बोलते हैं ना कि अगर किसी के सपोज करो कमर में बहुत दर्द हो, जैसे मम्मी थोड़ा एज में आगे बढ़ती जाती हैं तो कहीं ना कहीं कैल्शियम की डेफिशिएंसी उनको होती जाती है, तो हम क्या बोलते हैं कि मम्मी कमर में दर्द अगर है तो मम्मी की कमर में जब दर्द होता है तो कहीं ना कहीं उनको प्रॉब्लम वाली आवाज निकलती है। तो ग्राउलिंग, रोरिंग, क्राइंग या फिर ग्राउंडिंग।
ग्राउलिंग का मतलब क्या हो जाता है, फटाक से बताना है। रोर का मतलब होता है दहाड़ना, है ना, रोर का मतलब होता है दहाड़ना, जब शेर दहाड़ता है, दहाड़ता है कौन, शेर। क्राइंग का मतलब होता है रोना। ग्राउलिंग का मतलब जैसे आपने देखा ना थोड़ी लो साउंड होती है, ध्यान रखना, पूछा भी जा सकता है। ग्राउलिंग में थोड़ी लो साउंड होती है, धीरे साउंड होती है, लेकिन जैसे तुमने देखा नहीं, जैसे कभी तुम रात में बारह बजे निकलते हो अपनी गली से तो कुत्ते ऐसे घू घू ऐसे, मतलब आवाज कम होती है, लेकिन कहीं ना कहीं वो तुम्हें वार्न कर रहे होते हैं कि अब ये रात का इलाका हमारा है, अब हम यहाँ के राजा हैं। कैसा हो जाता है वो, कहीं ना कहीं तुम्हें घू घू करके क्या बोल रहे होते हैं कि अब ये हमारा इलाका है, अब ये हमारी जगह है, तुम यहाँ नहीं आ सकते, और तुम्हारे पीछे भाग लेते हैं, है ना। तो यहाँ पर लो साउंड में जब आप घ घू करते हैं, मैं लिख देती हूँ तुम्हें याद रह जाएगा। तो यहाँ पर क्या होता है, तो तब क्या होता है कि जब आप वार्न कर रहे होते हैं या फिर कोई आपको वार्न कर रहा होता है, इस साउंड को हम ग्राउलिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ग्राउलिंग साउंड, ठीक है। अब ग्रोनिंग जो होती है, ग्रोनिंग याद रखना, ग्रोन का क्या मतलब होता है, जब आपको दर्द होता है और दर्द में जो करहाने की आवाज निकलती है, है ना, करहाना जैसे हम बोलते हैं ना, करहाने की जो आवाज निकलती है, that is your groaning, ठीक है। नेक्स्ट नंबर देखो जल्दी से, और देखो तुम्हारे दांत में दर्द है, टूथ एक, तुम्हें टूथ एक है, टूथ एक है ना, दर्द है तुम्हारे कहाँ, दांत में, और तुम्हारी क्या है, बहुत गंदे वाली हालत है। कैसी है गाइस तुम्हारी, बहुत गंदे वाली हालत है। जल्दी सेशन को शेयर करेंगे, बस लास्ट होने वाला है सेशन का, जल्दी से गाइस सेशन को शेयर करेंगे और फिर हमें तुम्हें, हम तुम्हें लेके चलेंगे एक अच्छी जगह पे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है तुम लोगों के लिए, है ना। और अगर अभी तक महापैक वाई चार सौ बावन कूपन कोड लगा के नहीं लिया तो क्या ही लिया, जीवन जी रहे हो लेकिन सही नहीं जी रहे हो अगर वाई चार सौ बावन का इस्तेमाल नहीं किया होगा, बहुत गलत बात है। क्योंकि आपको पता है वाई चार सौ बावन अब की बार सिलेक्शन का दूसरा नाम है, ये बात याद रख लेना। या तो वाई चार सौ बावन लिख लो या फिर लिख लो सिलेक्शन, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पर ये रहा आपका आंसर और नेक्स्ट नंबर पे चलते हैं जल्दी से। ये बोल रहा है small room where dishes are washed. Dishes का क्या मतलब होता है, जो खाना बनाया उसको धो दिया, जल्दी बताएगा। वो ऐसा खाना जो बनाया वो धो दिया, क्योंकि डिश हम बोलते हैं कि मेरी मम्मी ने आज मेरे लिए नई डिश बनाई है, तो क्या तुमने क्या किया, बुक चाहिए मैम, बुक ले लो, वाई चार सौ बावन एस कूपन कोड लगाना, एस किताब के बारे में बता देंगे अभी। हाँ बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर क्या है, बोल रहा है एक छोटा सा रूम जहां पर जो बर्तन है वो साफ होते हैं। डिशेस का मतलब खाना नहीं होता है, डिशेस का मतलब होता है बर्तन। क्या होता है, गंदे बर्तन जो होते हैं हम उनको डिशेस बोलते हैं। डिश का मतलब खा लिया, खाने के बाद जो बर्तन, गंदे बर्तन वो डिशेस। क्या जो गंदे बर्तन वो आपका डिशेस। साइनोसोर, किचन, पैंट्री या फिर स्कलरी।
जल्दी बताएगा आंसर क्या हो जाएगा। पैंट्री में धोगे बर्तन तुम? तुम तो किचन में धोते होंगे ना, तुम कहाँ धोते हो बर्तन? एक छोटी सी किचन जहाँ पर बर्तन साफ किए जाते हैं, that is स्कलरी, है ना। साइनोस्योर होता है सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, जैसे कि हम बोले कि मैडम सेंटर ऑफ अट्रैक्शन की शादी में सबसे ज्यादा सुंदर वही लग रही थी मैम, पता है आपको। किचन हमारी नॉर्मल किचन होगी, वहां खाना भी बनता है और वहां पर बर्तन भी साफ किए जाते हैं। पैंट्री एक ऐसी जगह पर जहां पर आपका स्टॉक होता है, है ना, खाने पीने का चीजों का आपकी जो स्टॉक होता है हम उसको पैंट्री बोलते हैं। किचन में नहीं, अच्छा तुम तो धोते होंगे ना किचन में बर्तन, हाँ मैम बेसिन में धोते हैं, ओ my God बहुत ही बढ़िया, सब पता है तुम्हें, है ना। बेसिन में धोते हैं, बेसिन में या सिंक में धोते हैं? देखो एक सिंक का मतलब होता है जहां तुम बर्तन धो रहे हो, और एक सिंक का मतलब होता है डूबना, है ना। अगर डूबना नहीं है ना तो बर्तन धोना शुरू कर दो, क्योंकि आपको पता है डूबना, अगर खा रहे हो तो बर्तन भी साफ कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। ठीक है, अब यहाँ पर मैं बोल रही हूँ स्कलरी, यहाँ पर सही ऑप्शन होगा ये सिर्फ, है ना। चलिए आगे देखते हैं पिक्चर्स। पिक्चर्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट, पिक्चर्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए कुछ नहीं हो सकता। नल पे धोते हो, हाँ ठीक है, तुम क्या बिल्कुल ही अपने चिट्ठे खोल दोगे यहाँ पे। Fourth number is the only right option. देख रहे हो बेचारी हैंड ग्लव्स पहन के बर्तन मांजे जा रही है, मांजे जा रही है, और नहीं धुला तो फेंक दिया उसने बाहर। देख रहे हो सारे फेंक दिए कि मेरे बस की नहीं है इतने बर्तन धोने, पता नहीं किस किस को खाना खाने बुला लेते हैं, क्या कर लेते हैं। देख रहे हो लड़कियां ऐसी होती हैं कि उसको समझ नहीं आया इतने सारे बर्तन उसने फेंक दिए बाहर निकाल के कि जिसको खाना होगा दोबारा ले आएगा, मेरे बस की नहीं है, क्या करना, बर्तन साफ करना। तो scullery is the only right option है यार, जहां पर आपके बर्तन साफ किए जाते हैं, एक छोटी सी जगह है ना, किचन के बगल की एक छोटी सी जगह जहां पर बर्तन साफ किए जाते हैं, और बर्तन फेंक फाक दिए इसने, क्या कर दिए, बर्तन पूरे फेंक दिए हैं। अब यहाँ पर देखो जहां पर स्टॉक है तो स्टॉक को हम लोग क्या बोलेंगे, आपको लिखना है। और यहाँ पर आलिया भट्ट है सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, जल्द से लिख के बताना है सभी को, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन यहाँ पर आलिया भट्ट है, जल्द से बताना है कि जहां पर आपके खाने पीने का स्टॉक होता है उसको हम क्या बोलते हैं, और जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन होता है उसको हम क्या बोलते हैं। <laughs> चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सेशन को लाइक करना इंपॉर्टेंट है। क्लास अच्छी लगती है फिर भी लाइक नहीं करते, इसका क्या मतलब हुआ तुम्हारा, इसका क्या मतलब समझू मैं, गलत बात है कि नहीं है? मैम मजा आ जाता है आपसे पढ़ के, थैंक यू सो मच। गलत स्पेलिंग मत लिखो पैंट्री की, पैंट्री पैंट्री होगा, पैंट्री। और ये रही आपकी साइनसोर, इसका क्या मतलब होता है? आलिया भट्ट, है ना, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन। और पैंट्री पीईएन नहीं है, पीएनटीआरवाई है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट नंबर आप लोग के सामने जल्द से देख रहा है और पहुंच गए हैं हम अपने नेक्स्ट नंबर पे। ये तो जाने का नाम ही नहीं ले रही, अब गई है पता नहीं कैसे। ग्रैंडियोर की स्पेलिंग बतानी है और बताना है इसका मीनिंग भी। ग्रैंडियोर का क्या मतलब हो जाता है? ग्रैंडियोर एक नई गाड़ी भी आई थी, कौन से ब्रांड की थी आपको बताना है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पैंट्री की स्पेलिंग सही लिखो, गलत नहीं लिखनी। पैंट्री की स्पेलिंग सही लिखो। एक पेन होता है, पेन जिससे तुम लिखते नहीं हो क्योंकि वो पेन ऐसे ही पड़ा रहता है। एक पेन होता है, एक बाड़ा जगह जो फेंसिंग में होती है उसको भी बोलते हैं। यार्ड आपका गार्डन जिसका फेंसिंग हो, बाड़ा वो गार्डन नहीं होता है, जहां पर एनिमल्स रहते हैं उसको हम पेन बोलते हैं। और फ्राई पैन होता है, है ना, जैसे उसने वहां पर फेंक दिया, ये पैन का मतलब होता है एक ऐसी चीज जिसमें हम कोई चीज को फ्राई कर सकते हैं, है ना। ग्रैंडियोर, इसका मतलब बताएगा, what is the meaning of grandeur guys? आपके सामने और ये रहा मीनिंग। यहाँ देखो, हुंडई ने निकाली थी ग्रैंडियोर, ग्रैंडियोर हुंडई ने निकाली थी और एक बहुत ही बढ़िया और शानदार गाड़ी जो थी, है ना, बहुत ही बढ़िया और शानदार जो गाड़ी थी हमने उसको बोला था ग्रैंडियोर है। ये क्या है? ग्रैंडियोर, लार्ज एंड इंप्रेसिव, बहुत ही लंबी चौड़ी गाड़ी है ना, बहुत लंबी और क्या इंप्रेसिव गाड़ी जो निकाली थी वो आपकी ग्रैंडियोर हो जाती है। क्या हो जाती है? ग्रैंडियोर। कैसे याद रखोगे? ग्रैंड, ग्रैंड का मतलब क्या होता है? बहुत विशाल, बहुत बड़ा। तो यहाँ पर ग्रैंड से याद रखना है। Large and impressive is the only right option, मतलब मीनिंग ऑफ दिस वर्ड। और स्पेलिंग कौन सी सही है आपको याद रखना है, ग्रैंडियोर, ये ई यू आर याद रखना, E U R. And next number आप लोग के सामने जो कि खत्म हुआ। जल्द से हम लोग चलते हैं अपने बैच की तरफ जो कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हम चले हैं कहां पर? हम चले हैं तुमको लेके कहां पर गाइस? गूगल पे। गूगल पे जाएंगे, अड्डा 247 डालेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर डालेंगे तुरंत आपको पहुंचना है फर्स्ट लाइन पे। जैसे ही यहाँ पर पहुंचेंगे पहुंचना है ऑल कोर्सेज में, है ना, यहाँ जाना है एसएससी पे और SSC MTS. जैसे ही आप पहुंचेंगे, आप देख रहे हो 14 फरवरी को नया बैच आ रहा है हमारा, वैलेंटाइन डे वाले दिन। अब हम ये जानना चाहते हैं कितने बच्चे पढ़ेंगे और कितने नहीं। जो पढ़ेंगे वही देश का भविष्य है, जो नहीं पढ़ेंगे वो देश में कूड़ा करकट ही फैला रहे हैं, क्योंकि वो बेकार की चीज है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या रखना है, अगर आपको चाहिए मैम जो अभी 27 जनवरी को बैच शुरू हुआ है ये भी मुझे मिल जाए, और मैम जो 14 फरवरी को शुरू होगा वो भी मुझे मिल जाए, और मैम अगले 2 साल तक जितने बैचेस क्रैश कोर्स जो जो आए मैम सब कुछ मुझे, मुझे मिल जाए, तो आपको मिलेगा वो एमटीएस के महापैक में, ठीक है। और, <coughs> और अगर आपको ऐसा लगता है है ना। अगर आपको ऐसा लगता है कि मैम मुझे अगले दो साल तक एसएससी का महापैक चाहिए, जो कि मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दो साल तक मुझे बहुत ही जम के तैयारी करनी है, भले ही सात फरवरी आए, आठ आए, नौ आए, दस आए, ग्यारह आए, बारह आए, चौदह आए, क्योंकि सात से लेके चौदह तक ही सारे डेज होते हैं, खत्म हो जाते हैं फिर, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अगर आपको ये चाहिए तो आपको सीधा जाना है एमटीएस के महापैक पे, कूपन कोड लगाना है वाई चार सौ बावन। अगर आपको चाहिए बुक तो नीचे आ जाना, बुक में यहाँ पर पांच किट लिखी हुई है कि भाई यहाँ पर आपको मिलेंगी बुक कितने में, बहुत ही सस्ते में, एक हजार प्लस में आपको मिल जाएंगी ये पांच बुक। आपको कूपन कोड लगाना है वाई चार सौ बावन। फाइव बुक्स का सेट होगा आपका, मीडियम कोई भी चूज करिए, ये इतने की नहीं बस हजार, ये और भी सस्ती आपकी दो सौ अराउंड की पड़ जाएगी, ठीक है ना। आपको कूपन कोड लगाना है वाई चार सौ बावन एस बुक्स के लिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि मैम मुझे बैच लेना है, क्या लेना है मैम, मुझे बैच लेना है, तो आपको सीधा चलना है आपके बैच पे। और ये रहा एमटीएस का महापैक। जैसे ही आप पहुंचेंगे अगले दो साल के लिए आपको मिलेंगी पाँच सौ घंटे की लाइव क्लासेस, एक सौ तैंतालीस टेस्ट सीरीज, बाईस सौ अराउंड आपकी रिकॉर्डेड क्लासेस। देख रहे हो, यहां जैसे जाओगे ना सब दिखेगा तुम्हें, सब तुम अपने आराम से पढ़ सकते हो, बहुत ही आराम से पढ़ सकते हो। यहाँ पे इक्यासी क्लासेस ये रही, देखो, देख रहे हो सारी क्लासेस, सारी क्लासेस, ये रही मेरी क्लास, यहां से मिलेंगी सबकी, जितने भी टीचर्स हैं सभी की क्लासेस आप आराम से ले सकते हैं। वीडियो क्लासेस हैं, पढ़िए और बस पढ़ते जाइए, पढ़िए और बस पढ़ते जाइए। फिर आपको ये कैसे लेना है मैं आपको बता देती हूँ। आपको कूपन कोड यूज करना है वाई चार सौ बावन, जो कि आपके लिए एक रामबाण है, है ना। सारे दुखों की दवा सिर्फ एक कूपन कोड वाई चार सौ बावन, वाई फोर फाइव टू जैसे ही आप लगाएंगे तुरंत तुरंत आपको समझ में आ जाएगा कि ये नौ सौ उन्नीस रुपए का है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि मैम हम और भी समझदार हैं, हमें इतने का नहीं चाहिए, हमें और भी सस्ता चाहिए। अगर आपको ये और भी सस्ता चाहिए तो आपको क्या करना है, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की एप्लीकेशन का लिंक लगा हुआ है, ठीक है ना। आप जाएंगे सीधा वहां से डाउनलोड करिए। और अगर आपको ऐसा लगता है मुझे एमटीएस का महापैक खरीदना है तो नीचे लाइव जो आपकी क्लास है उसी के नीचे लिंक भी लगा हुआ है एमटीएस के महापैक का, कहीं नहीं जाना, कुछ नहीं करना, ठीक है ना। अब यहाँ पर जैसे ही पहुंचेंगे ये आपको आठ सौ अस्सी रुपए का पड़ेगा, लेकिन कूपन कोड जो है वो वाई चार सौ बावन है। आपको हर चीज मिलेगी, जितना भी आप यहाँ पर देख रहे हैं उसका मैक्सिमम आपको मिलेगा, याद रखिएगा। दुनिया भर के पीडीएफ्स होंगे, बहुत सारे आपके इंटरेक्शंस जो कि आप हमसे कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि हमें बहुत सारी चीजों में प्रॉब्लम आ रही है, मॉक टेस्ट जिसका सोल्यूशन अगर आपको कभी भी समझ में नहीं आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, बट याद रखिएगा टाइम इज मनी, बहुत जरूरी है आपका सही समय पे सही डिसीजन लेना। अगर 14 फरवरी तक वेट करोगे तो गड़बड़ नहीं हो जाएगी, टाइम निकल जाएगा बहुत सारा, ठीक है ना। लेकिन बहुत सारे बच्चे क्या हैं, 14 फरवरी को जीडी का एग्जाम खत्म भी हो जाएगा, तो तब बच्चे भी वहां से शुरुआत करेंगे नई नई चीजों की, तो तुम उनसे पहले शातिर बन जाओ पढ़ के, ठीक है ना, क्योंकि वो भी टेंथ लेवल का पेपर था और वो एमटीएस का फॉर्म भर चुके होंगे। तो आपको बनना है शातिर और आपको लगाना है वाई चार सौ बावन कूपन कोड। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे यहाँ पर कूपन कोड आज के आज यूज करेंगे। और अगर आपको चाहिए ऐसे ही मस्त मस्त क्लास, और अगर आपको कोई भी ऐसा टॉपिक चाहिए जो कि आपको लगता है कि मैम आप पढ़ाइए, तो हम बहुत जल्दी से उस टॉपिक पे बात करेंगे, बट आपको वहां से मुझे भेजना होगा कि कौन सा टॉपिक हम लोग पढ़ें। शुक्रिया गाइस, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मैम मैं आपसे english बेसिक से पढ़ना है, कहाँ से पढ़ूं? लक्ष्मी प्रिया बच्चे आपको बैच लेना पड़ेगा उसके लिए, पेड बैच पूरा का पूरा, ठीक है guys. Thank you so much, take care and bye bye. अपना ध्यान रखिएगा, अपनों का ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा। एमटीएस अब की बार निकालना है तो निकालना है, कोई एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए। पढ़ना जरूरी है, बहुत जरूरी है। सारी क्लासेस आप लोगों के लिए हमने फ्री ऑफ कॉस्ट रख दी हैं, बिल्कुल फ्री है। शाम के 5 बजे से लेकर रात के 10 बजे तक आपकी क्लासेस होती हैं, सारी क्लासेस को लीजिए। और फिर अगर आपको अच्छा लगे, आपको लगे कि यस मुझे यहाँ पर हर चीज़ समझ में आ रही है, तो पेड बैच आप ही के लोग, लोगों के लिए है। 27 जनवरी से शुरू हुआ है, ज़्यादा देर भी नहीं हुई है, वो बैच भी आप ही के लिए है और 14 फरवरी वाला भी आप ही के लिए है। 14 वाला भी अगर चाहते हो, 27 वाला भी चाहते हो, तो एमटीएस का महापैक लेना है अड्डा 247 की एप्लीकेशन को डाउनलोड करके, ठीक है, जो इस वीडियो के नीचे ही लिंक में, लिंक वाइज यहाँ पर मिलेगी आपको, क्लिक करो सीधा पहुंच जाओगे, ठीक है। Till then guys take care, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank you so much guys. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, जरूरी है।